Hello friends, welcome back to our channel. So आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Muthoot finance के बारे में। हमने I think महीना भर पहले भी इस Stock के बारे में बात की थी और उस टाइम पर हमने एक लेवल बताया था और वो लेवल क्रॉस हो चुका है और बहुत ही बढ़िया अब चार्ट पैटर्न्स देखने को मिल रहे हैं Muthoot finance में। तो लॉन्ग टर्म पे भी बात करेंगे, long term investment point of view से कैसा लग रहा है और शॉर्ट टर्म Swing Trading के पॉइंट ऑफ व्यू से भी हम बात करेंगे इस पर्टिकुलर Stock में किस तरह की चाल आने वाले टाइम में देखने को मिल सकती है। इससे पहले कि हम इसमें डिटेल में चर्चा करें, मैं आप सभी से दरख्वास्त करूंगा कि आप मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। जिस तरह से आप मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, जिस तरह से आप मुझे इनकरेज कर रहे हैं, इसी तरह की वीडियोस फ्यूचर में भी आपको मिलती रहे, उसके लिए आप मुझे सपोर्ट करते रहिए और चैनल सब्सक्राइब करते रहिए। और क्योंकि इसमें बिल्कुल मैं फ्री ऑफ कॉस्ट कंटेंट देता हूँ, कोई भी चार्ज नहीं है, कोई मेरा वेस्टेड इंटरेस्ट होता है तो मैं ज़रूर आपको बता देता हूँ। जैसे कल की वीडियो में भी हमने अदानी एंटरप्राइजेस के बारे में बात की है, अभी वो बिल्कुल उसी लेवल पर खड़ा है जहाँ पर हमने बात की थी। अगर उसके नीचे निकले चौबीस सौ के नीचे तो फिर आप उसमें बिल्कुल प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। कल की वीडियो में मैंने ज़रूर ये बताया था, शायद मैंने मेरी पर्सनल होल्डिंग है बट अदानी एंटरप्राइजेज में ऑलरेडी सेल कर चुका हूँ बहुत पहले ही, तो उसमें मेरी कोई पर्सनल होल्डिंग नहीं है। Let's quickly start this video. Muthoot finance में थोड़े दिन पहले ही मैंने ऑलमोस्ट एक महीना पहले मैंने वीडियो बनाई थी और ये एक येलो कलर की लाइन डाली थी और जब मैंने बोला था कि उस वक्त शायद तेरह सौ छब्बीस रुपये का लेवल चल रहा था और तेरह सौ छब्बीस के बाद मैंने ये बोला था कि अब अगर इसमें एक चाल आएगी तो वो चाल आएगी सिर्फ और सिर्फ कहाँ पर तेरह सौ तीस के ऊपर अगर ये निकलने लग जाए, तेरह सौ तीस पैंतीस के ऊपर निकले तो फिर इसमें एक अच्छी चाल आ सकती है। क्योंकि इसमें एक ये आ, एक ब्रेकडाउन आया था, एक एक ये गैप बना दिया था इसने डेली के चार्ट पर और इसी वजह से मैंने बोला था जब ये गैप फिल हो जाए तेरह सौ पचास के ऊपर चल जाए तो फिर इसमें एक अच्छी चाल आने की संभावना है। तो आज ही के सत्र में देखिए ये येलो कलर की लाइन को क्रॉस किया है, आज बड़ी ज़बरदस्त इसमें एक रैली आई है। और अब जो नेक्स्ट पड़ाव देखने को मिल रहा है इसमें, अभी आप देखेंगे ये ये जो ब्रेकआउट आया है, ये ब्रेकआउट कब का है, ये जो तेरह सौ नब्बे का लेवल था ये आपको दिखेगा दो हज़ार बीस जून जुलाई दो हज़ार बीस का लेवल था, वहाँ पर इसने पहली बार रेजिस्टेंस लिया था। यहाँ पर देखिए पहली बार रेजिस्टेंस था, उसके बाद तो ये इस लेवल पर आके ये ब्रेक डाउन ब्रेकआउट दिया था, बट उसके बाद ये नीचे आया, सस्टेन नहीं कर पाया। हालांकि अच्छा खासा इसमें ट्रैक्शन मिला, सत्रह सौ रुपये तक ये गया Stock, बट उसके बाद इसमें यही एक लेवल है जो तोड़ने के बाद इसने बहुत ही नीचे के लेवल देख, देखने को मिले और आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट नौ सौ रुपये तक की चाल देखने को मिली जब ये तेरह सौ नब्बे लेवल टूटा था। तो आप समझ सकते हैं इसकी इंपॉर्टेंस कितनी ज़्यादा है तेरह सौ नब्बे की। यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर एक बार रेजिस्टेंस लिया, फिर उसके जब ये ब्रेकडाउन आया तो यहाँ पर फिर से रेजिस्टेंस लिया और रेजिस्टेंस लेने के बाद अब जो है ये फिर से इसने क्रॉस किया है तेरह सौ नब्बे का लेवल और तेरह सौ नब्बे के लेवल को क्रॉस करने के बाद अब जो नेक्स्ट पड़ाव देखने को मिलेगा वो देखने को मिलेगा ऑलमोस्ट साढ़े चौदह सौ, साढ़े चौदह सौ निकलता है तो साढ़े पंद्रह सौ और साढ़े पंद्रह सौ के बाद ऑलमोस्ट सत्रह सौ का लेवल इसमें देख सकते हैं। तो टारगेट्स क्या हो जाते हैं? टारगेट आपके सामने है साढ़े चौदह सौ, फिर उसके बाद आपको देखने को मिलेंगे साढ़े पंद्रह सौ और साढ़े पंद्रह सौ के बाद सत्रह सौ। तो साढ़े चौदह सौ, साढ़े पंद्रह सौ और सत्रह सौ, ये तीन लेवल्स हैं जो बिल्कुल ध्यान रखिएगा। इसमें अगर स्टॉप लॉस लगाना है, अगर आप थोड़ा सा पुराने बने हुए हैं इस पर्टिकुलर ट्रेड में, तो आपको स्टॉप लॉस जो लगाना है वो लगाना है ऑलमोस्ट तेरह सौ पचास का। तेरह सौ पचास का एक कायदे का स्टॉप लॉस हो जाएगा, जहाँ पर आपका सिर्फ स्टॉप लॉस कटेगा ही नहीं, बल्कि अगर ये थोड़ा सा रिट्रेस होता भी है और ये तेरह सौ नब्बे के आसपास अगर ये आता है या तेरह सौ पचास के आसपास आता है तो वहाँ से ही वापस रिटेस्ट करके ऊपर चलना शुरू हो सकता है। तो ध्यान रखिएगा, अच्छा खासा लेवल है और अच्छी इसमें चाल आने को, आने की पूरी पूरी संभावना है। तो इसमें जो है आपको अभी लेवल्स मैंने बता दिए हैं, स्टॉप लॉस मैंने बता दिया है, ये डेली का चार्ट है। इसी को मैं एक बार वीकली के चार्ट में भी कन्वर्ट करके दिखा देता हूँ। वीकली के चार्ट में भी ये बहुत ही अच्छा टारगेट्स देखने को मिल रहे हैं। वीकली के चार्ट में आपको पहला टारगेट ही साढ़े पंद्रह सौ का दिख रहा है और साढ़े पंद्रह सौ के बाद ऑलमोस्ट सत्रह सौ का लेवल देखने को मिल सकता है। तो लेवल वाइज बहुत ही सैक्रोसेंट लेवल है और इसमें भी अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो बारह सौ अस्सी का एक लेवल है जो कि इसका twenty week exponential moving average है, वहाँ पर इसमें एक सपोर्ट का काम कर सकता है। हालांकि तेरह सौ नब्बे यहाँ पर भी सपोर्ट दिख रहा है, तेरह सौ नब्बे जो रेजिस्टेंस था वही एक सपोर्ट की तरह काम करेगा। और इसमें अगर आरएसआई का नंबर देखते हैं तो वो भी सिक्सटी सिक्स है, डेली के चार्ट पर सेवेंटी टू का आरएसआई है, तो दोनों ही पे सिक्सटी के ऊपर चल रहे हैं। मंथली के चार्ट पर अगर आप देखते हैं तो मंथली के चार्ट पर भी आरएसआई आपका आता है सिक्सटी थ्री, जो कि बहुत ही बढ़िया है। और मंथली के चार्ट पर भी बारह सौ रुपये तक का एक स्टॉप लॉस लगा सकते हैं अगर बहुत लंबे इन्वेस्टर हैं, आप पुराने टाइम से इसमें बने हुए हैं तो इसमें एक लेवल बनता है। बट साढ़े पंद्रह सौ, सत्रह सौ रुपये ये बिल्कुल आने वाले टाइम में जा सकता है। तो बहुत ही अच्छा चार्ट पैटर्न्स है Muthoot finance के। और अगर पोजीशन तो जल्दबाजी मत कीजिएगा, जल्दबाजी में बिल्कुल अपनी पोजीशन मत काटिएगा और इसमें थोड़ा संयम रखिएगा, सो that at least आपको जो देखने को मिल रहा है, जो पैसा आपने बनाया है उसको आप सेव कर सकें। जैसे ही ये साढ़े पंद्रह सौ का लेवल, साढ़े चौदह सौ का लेवल क्रॉस करे तो साढ़े चौदह सौ पे ले जाइएगा अपना स्टॉप लॉस और साढ़े पंद्रह सौ का वेट कीजिएगा। साढ़े पंद्रह सौ निकलता है तो साढ़े चौदह से स्टॉप लॉस खींच के साढ़े पंद्रह सौ पे कीजिएगा और सत्रह सौ का वेट कीजिएगा। तो इसी तरह से अपना ट्रेल करते करते चलिए अपना स्टॉप लॉस। तो यही एक स्ट्रैटेजी है इस तरह के मार्केट में। हालांकि मार्केट बहुत ही उम्दा चला है, बहुत ही बढ़िया चला है और आपने देखा है किस तरह के ट्रैक्शन मिले भी हैं आपको मार्केट में। बहुत ही अच्छी रैली आई है हर Stock में जो भी हमने डिस्कस किया है, ज़्यादातर स्टॉक्स में काफ़ी अच्छी रैली आ चुकी है। और ज़रूर बताइएगा अगर आपने भी कहीं पोजीशन बना रखी है और अगर आपकी कोई पोजीशन है जहाँ पर आप फंसे हुए हैं वो भी आप मुझसे शेयर कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। जैसे यूको बैंक पे किसी ने मेरे से पूछा था, यूको बैंक पे मैंने अपना व्यू दे दिया था कमेंट में ही, बिकॉज उसमें कुछ बहुत ज़्यादा मुझे लग नहीं रहा है, यूको बैंक साइडवेज चल रहा है, तो उसमें बहुत ज़्यादा कुछ पड़ाव आने के बाद, क्रॉस करने के बाद लेवल, तभी उसमें कुछ होगा। उसमें डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बन रहा है, तो वो अगर तोड़ता है तो ही यूको बैंक में कुछ मूवमेंट आएगा ऊपर या नीचे। तो इसी तरह से अगर आपका भी कोई क्वेरी है तो आप बिल्कुल क्वेरी पूछ सकते हैं, कमेंट में लिख सकते हैं। अगर आपका कोई सुझाव है तो वो भी दे सकते हैं। अगर आपने कहीं पे किसी Stock में निवेश किया हुआ है और आपको चार्ट बहुत अच्छे लग रहे हैं वो भी आप शेयर कर सकते हैं, सो दैट एटलीस्ट वो हम कवर, कवर कर सकें Stock को और ज़्यादातर लोगों के पास वो इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। ज़रूर बताइएगा वीडियो कैसी लगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो do give me a thumbs up and don't forget to share it with your friends and family as well. आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। Will see you in the next video. Thank you so much for watching this video.